So hi guys, I hope आप सब लोग बढ़िया होंगे। एंड फिलहाल 28,400 चल रहा है बीटीसी, वो भी 10 दिन हो गए हैं सेम रेट के ऊपर फिलहाल हम चलते जा रहे हैं। आज की वीडियो के अंदर मैं बात करने वाला हूं दो ऐसे प्रोजेक्ट्स की जिनके ऊपर फिलहाल मैं बुलिश हूं। बहुत ही अच्छे प्रोजेक्ट्स है और काफ़ी कुछ चेंजेस हो रहे हैं इन प्रोजेक्ट के अंदर, यानी कि न्यूज़ एंड इवेंट भी आने वाले हैं इनके ऊपर, जिनकी वजह से मैं फ़िलहाल इनको आज की इस वीडियो में इंक्लूड कर रहा हूँ। एक प्रोजेक्ट है जिसको मैं लॉन्ग टर्म अपने पोर्टफोलियो में अगर वो यहाँ से गिरता है एसआईपी के अंदर डाल दूंगा। एंड आई डू बिलीव कि इस प्रोजेक्ट के अंदर इतनी पोटेंशियल है कि यहाँ पे लॉसेस के चांसेस बहुत कम या ना के बराबर है। और एक प्रोजेक्ट के ऊपर मैं बात करूंगा शॉर्ट टर्म एनालिसिस की, जहाँ पे हम मिड टर्म और शॉर्ट टर्म उसको होल्ड करके एक अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं, क्योंकि अच्छी काफ़ी न्यूज़ उसके ऊपर भी फिलहाल हमारे को दिखाई दे रही है। And again I will say I am not a financial advisor, मैं वो बता रहा हूँ जो मैं अपने लिए कर रहा हूँ और चाहता हूँ कि ऑडियंस या कम्युनिटी हमारी उसके ऊपर फ़ायदा उठा पाए। साथ ही साथ एक Airdrop जिसका काफ़ी ज़्यादा फिलहाल नाम हो रहा है वो है सुई टोकन का, SUI टोकन का। उसका एक पूरा का पूरा व्लॉग जो कि लिखा हुआ है किसी एक यूट्यूबर ने, मैं उसका पूरा व्लॉग आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा सो दैट आप उसके सारे स्टेप्स को फॉलो कर लो। और अगर आपको सुई टोकन में एलिजिबल होना है तो ये सारे स्टेप्स अगर आप फॉलो कर लेंगे तो शायद आप उसके अंदर एलिजिबल हो जाए। और पॉसिबल है ये Airdrop भी एक हज़ार डॉलर, पाँच हज़ार डॉलर, दस हज़ार डॉलर का आपको मिल जाए, तो इसको भी आप मिस मत करिएगा। वीडियो को अभी के अभी लाइक कर दो, बिकॉज मैं वीडियो को लंबा ना करते हुए आपको Airdrop की वीडियो इसलिए नहीं बना रहा हूँ, लोगों ने, बहुत लोगों ने बना दी है ऑलरेडी वीडियोस, तो आप लोग वहाँ से देख सकते हो। अदरवाइज अगर आपको थोड़ा इजी पैटर्न चाहिए तो मैं आप लोगों को उसके ऊपर पूरा का पूरा एक आर्टिकल देने वाला हूँ जो कि आपको काफ़ी चीज़ों को ईजी कर देगा। साथ ही साथ इन दोनों प्रोजेक्ट्स के ऊपर नज़र रखना, रेस्ट बाइंग करना है नहीं करना है that is all up to you, but video को लाइक करना वो कंपलसरी है आप लोगों के लिए, तो वो करे बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। साथ ही साथ अपना ओपिनियन अबाउट द मार्केट ज़रूर शेयर करा करिएगा, बिकॉज ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल के आसपास जहां मैंने हमने प्रिडिक्ट किया है अगर इथेरियम का शंघाई अपग्रेड होता है तो मार्केट यहाँ पे गिर सकती है, उसका नज़र रखना है। अगर वो डेट आगे फॉरवर्ड हो जाती है तो मार्केट यहाँ से और ज़्यादा पंप भी कर सकती है और करनी भी चाहिए अगर ये डेट आगे मूव ऑन हो जाती है तो। अगर इथेरियम के ऊपर शंघाई हार्ड फोर्क होता है, इथेरियम बहुत सारे रिलीज होंगे, टेम्परेरी मार्केट के अंदर डंप आने के पूरे पूरे चांस होंगे, जो कि हमने कल की वीडियो में भी आपको बताया था। लेकिन येस, राइट नाउ अगर हम प्रीवियस हिस्ट्री को देखें तो हिस्ट्री क्लियर कहती है कि सब कुछ एग्जैक्टली पिछले ईयर्स जैसा हो रहा है और अभी हम उस स्टेट पे खड़े हैं जहां से हम एक और शूट नेक्स्ट लेग अप देख सकते हैं मार्केट के अंदर। चलते हैं पहले कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर, दोनों प्रोजेक्ट्स के बारे में जानते हैं, कौन से है प्रोजेक्ट्स, क्या है उनके ऊपर न्यूज़। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
So guys number one project हमारी लिस्ट के अंदर जो कि मैं काफ़ी ज़्यादा बुलिश हूँ फिलहाल उसके ऊपर, वो है लाइट कॉइन, जो कि 120 डेज यानी कि लगभग 4 मंथ्स रह गए हैं। अगस्त सेकेंड 2023 को इसकी होगी हॉल्विंग, और हॉल्विंग बहुत बड़ी न्यूज़ होती है। हार्ड फॉर्क एक न्यूज़ होती है, लेकिन हॉल्विंग जो है उससे काफ़ी बड़ी न्यूज़ होती है। और लाइट कॉइन जो है अगर हम बात करें एग्जैक्टली उसी पैटर्न पे चल रहा है जो कि बिटकॉइन चलता है। जहाँ पे 12.5 B T, B T C होते थे, वैसे ही यहाँ पे 12.5 एल टी सी माइन होते हैं। वैसे ही अब 6.25 एल टी सी माइन होने स्टार्ट हो जाएंगे अगस्त सेकेंड 2023 से, यानी कि माइनर्स को रिवॉर्ड कम होना स्टार्ट हो जाएगा। यानी कि डिमांड एंड सप्लाई की अगर हम सिंपल लैंग्वेज में बात करें तो यहाँ पे डिमांड हो जाएगी हाई और लाइट कॉइन हो जाएगा लिमिटेड, जिसकी वजह से आप कह सकते हो लाइट कॉइन के अंदर काफ़ी ज़्यादा हाइप हो सकती है मार्केट के अंदर। मैं आपको सिंपल सी स्ट्रेटजी बताना चाहूँ तो यहाँ पे मैं चाहूँगा लाइट कॉइन के अंदर अगर आपको बाइंग अभी करनी है आप कर सकते हो। उसके बाद अगर ये मार्केट गिर जाती है, फॉर एग्जांपल मार्केट कुछ क्रैश हो जाती है और लाइट कॉइन हमारे को एटी डॉलर्स मिलता है, सेवेंटी फाइव डॉलर्स मिलता है, हमारे को वहाँ पे और बाइंग करनी चाहिए। और अगर सिक्सटी डॉलर्स मिलता है तो हमारे को और बाइंग करनी चाहिए। इस तरीके से आप अपने आप को एवरेज आउट कर लेना लाइट कॉइन के अंदर, क्योंकि जब ये न्यूज़ पास में आएगी हाइप इतनी ज़बरदस्त बन जाती है ऐसी न्यूज़ की कि यहाँ पे सब यूट्यूबर, सब इन्फ्लुएंसर, सारी पूरी मार्केट लाइट कॉइन की हॉल्विंग की बात कर रही होगी। और यहाँ से ये दो सौ डॉलर भी शूट हो जाए तो कोई हैरानी की बात नहीं होगी। हमने अभी रिसेंटली एस एक्स पी कॉइन के अंदर फोर एक्स का शूट देखा है, जिसको हम बहुत ज़्यादा पुश करते थे। लास्ट रिसेंटली काफ़ी टाइम मैंने इसको बहुत पुश किया था, लेकिन हमने इसको थोड़ा अब पुश करना बंद कर दिया। लेकिन अगर आप देखेंगे तो ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी से ज़ीरो पॉइंट एटी फोर डॉलर्स यानी कि फोर एक्स की रैली लगभग सिर्फ पाँच छः दिनों में लगी है। ऐसे ही अगर हम बात करें तो हमने थोड़े दिन पहले बात करी थी जी टी ओ टोकन की, जो कि हमने, जिसका नाम अब जी एफ टी हो गया है। इस टोकन ने हमारी अनाउंसमेंट के बाद टेन एक्स किया हम लोगों के लिए, तो वहाँ पे हमारे को बहुत ज़बरदस्त प्रॉफिट हुआ था थोड़े दिन पहले। अभी इसका चार्ट नया है क्योंकि पुराना चार्ट जो था वो जी टी ओ के अकॉर्डिंग था। वहाँ पे हमने इसके ऊपर टेन एक्स किया ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू के ऊपर, इसी लेवल पे मैंने आपको बताया था ज़ीरो पॉइंट वन एट सिक्स तक वो छुआ, यानी कि नाइन एक्स के आसपास। तो आप सोच सकते हो जब कोई न्यूज़ इवेंट आता है तो कितना बड़ा प्राइस इंपैक्ट हो सकता है। सेकंड कॉइन जिसके ऊपर मैं फिलहाल बुलिश हूँ उसका नाम है QLC, जिसको हम बहुत पहले शायद कभी जानते थे, लेकिन फिलहाल हमने उसको उसके बारे में बात करनी बंद कर दी। लेकिन इसको मैं इसलिए अभी लिस्ट में रख रहा हूँ और शॉर्ट टर्म के लिए, मिड टर्म के लिए इसको रख रहा हूँ। उसका रीज़न है introducing Keeple previously QLC chain, जो कि इनकी ये न्यूज़ है जो कि कह रहा है कि Keeple will bring web three feature on B N B chain to social media. यानी कि ये क्वार्टर वन के अंदर इन्होंने प्रॉमिस किया था कि अपने नियो से ये माइग्रेट हो जाएंगे बी एन बी चेन के ऊपर। तो बी एन बी चेन के ऊपर नियो चेन से माइग्रेट होने का मतलब है एक्सट्रीम बिग यूज केस इसका आ सकता है। टिकर इनका चेंज ऑलरेडी होना स्टार्ट हो गया है Keeple के नाम से, स्टेकिंग लेने वाले लाने वाले हैं और Keeple का खुद का डाओ भी होने वाला है, जो कि क्वार्टर वन के अंदर इन्होंने सब कुछ अनाउंस किया है।
नियरली ऑन ट्रैक है। और अगर हम बात करें क्वार्टर टू जो कि अब स्टार्ट हो गया है, desktop wallet, browser extension wallet, Keeple mobile wallet and Keeple browser extension, इसके ऊपर भी ये लोग काम करने वाले हैं। तो मैं मानता हूँ ये काफ़ी डिसेंट अपग्रेड हो सकते हैं। ऐसे ही कुछ अपग्रेड अभी थोड़े टाइम पहले जीटीओ ने करे थे, जीएफटी जो कि हो गया है और वो टेन एक्स गया था। मैं नहीं कहता ये टेन एक्स जाएगा, हो सकता है फिफ्टी परसेंट ऊपर जाए, हो सकता है दस परसेंट ऊपर जाए, हो सकता है तीस परसेंट नीचे जाए, लेकिन ये अपॉर्चुनिटी अच्छी दिखाई दे रही है। सिर्फ और सिर्फ बीटीसी पेयर में अवेलेबल है, वो भी बाइनेंस के ऊपर। अभी फिलहाल टेकर चेंज हो चुका है, Keeple नाम हो चुका है इनका। 291 सतोशी के ऊपर अवेलेबल है। हो सकता है एक डिसेंट पंप हमारे को QLC में आने वाले टाइम में दिखाई दे जाए, तो इसको आप नज़रअंदाज मत करना, बिकॉज ये न्यूज़ काफ़ी बड़ी है, क्योंकि न्यू चेन से सीधा माइग्रेट होना बीएनबी चेन के ऊपर ऑटोमेटिकली उसका यूज़ केस काफ़ी ईजी एंड काफ़ी बड़ा कर देता है और काफ़ी सारे इसके अपग्रेड आने वाले टाइम में आपको दिखाई दे जाएंगे, जहाँ की मेरे को पूरी पूरी उम्मीद है। तो ये दो प्रोजेक्ट्स हैं जिनको मैं फिलहाल अपने पोर्टफोलियो में इसको लंबे टाइम के लिए लाइट कॉइन को जहाँ जहाँ अपॉर्चुनिटी मिलेगी इसको बाइंग करूँगा। Keeple की बात करूँ तो वन टाइम शॉर्ट टर्म के लिए मैं अभी फिलहाल यहाँ पे बाई करूँगा और देखूँगा कि अगर जैसे इनका कोई एक पंप आता है वहाँ पे उसका प्रॉफिट लेके एग्जिट किया जाए, एक अच्छा प्रॉफिट इसके ऊपर बनाया जाए। तो इन दोनों प्रोजेक्ट्स पर नज़र रखना। साथ ही साथ अगर हम सुई टोकन की बात करें तो सुई टोकन को क्लेम करने के लिए आपको सुई टोकन का सबसे पहले तो वॉलेट डाउनलोड करना पड़ता है, उनकी कीज़ आपको स्टोर करके रखनी पड़ती है, क्रोम एक्सटेंशन आपको डाउनलोड करना पड़ता है। देन आपको सारे के सारे स्टेप्स टेस्ट नेट के ऊपर आपको उनके टोकन्स जो है वो हासिल करने हैं। उसके बाद आपको उनके डोमेन्स को बाय करना है, मिंट करनी है एनएफटी, सारे के सारे स्टेप्स यहाँ पे पूरे के पूरे लिखे हुए हैं इस व्लॉग में। ये व्लॉग मैं पीछे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको शेयर कर दूंगा, वहाँ से जाके आप सुई टोकन को कैसे क्लेम करना है, कैसे एलिजिबल होना है उसके लिए, इनफैक्ट उसके लिए आप ट्राई कर सकते हो। तो friends, I really hope short video के अंदर आप लोगों को आज का important message about the these two tokens और सुई टोकन को कैसे हम लोग एलिजिबल हो सकते हैं Airdrop के लिए, वो भी आपको समझ आ जाएगा आज की वीडियो के बाद। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। वीडियो को लाइक करे बिना बिल्कुल मत जाइएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and have fun.